आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे और वेलकम टू मैंनी व्लॉग थरस्टे का डे है 25 चुलाई है आज और आज कहीं व्लॉग है आज ही जाएगा तो मॉर्निंग का टाइम हो गया था बेटू चले गए थे स्कूल के लिए और यहां पर मैंने गर्मा गर्म टी बनाने के लिए रग दी थी क्योंकि उसके बाद जब बेटू चली जाती है ना टी बना करके फिर मैं अपनी एक्सरसाइस पर लग जाती हूँ और फिर उसके बाद यहां पर दस बजे के असपास का टाइम हो गया था और मैंने कुछ ओडर करा था फ्लिप कार से तो वो में को डिलवर हुआ था तो भाईया ना नीचे उनके बस एक्सरा सामान था तो वो बोल रहे थे कि आपना नीचे से आकर के ले जाओ और तो फिर मैंने उनको बोल दिया था कि आपना लिफ्ट में डाल दो मैं उपर से उठा लूँगी तो फिर उन्होंने छोड़ दिया था और मैंने उपर से आकर के फिर पिक कर लिया और उसके बाद फिर आ गई थी मैं किचिन में आज ना मनीश थोड़ा सा जल्दी निकल गए थे और एक था मोई द्या खेंần फिर लका थे तो अब को प्रॉपर नंच बनाना था अब को बॉतल बोटली मैं को रीफिल करनी घी समें जो इंटेंव स्सर्ड और इसी से ही मैं कूकिक ऑना करती हляется है तो रिल्कुल फिनिश हो गया था इन फिनिश हो गया थे मैं टारिक बोटल से और जो कंटेनर था मेरा मतलब यह ओयल डिस्पेंसर था यह बिल्कु नीज एंड क्लीन था क्लीन करा था लास्ट टाल करके तो यह बिल्कु अच्छे से क्लीन थी बॉटल और इसको फिर मैंने रिफिल कर दिया था जब भी चीजों की जुडनीं की जरूत होति है तब मैं रिफिल्कु आई जका माइच रिफिल्कु दॉडल को लगंगी ट्रांसफर करते वे खंसफिल्कु द्रॉप पाइब और बागा तो फिर अट पर डॉडली चीज के बाद बॉटल पर चल्डों से लगता है दूप पर और बार बार ओयल डिस्पेंसर जो है ना वह मैं साथ के साथ नीटन क्लीन करती रहती हूं जितनी बार यूज करती हूं साथ के साथ फिर मैं उसको एक टॉबल से हैंकी से या टीशू से क्लीन कर देती हूं के बाद आज मैं बनाने वाली थी कड़ी क्योंकि यह चाज का जो पैकेट था जिसकी लास्ट एट थी तो फिर मैंने का चलो यह बना देती हूं आज कल ना वैसे मैं यह वह वाली सबजें ढूंती रहती हूं जो बिना टमाटो के बनानी पड़े कौन कौन ऐसा कर रहा है में क कॉमेंट करके जुरूर बताना तो थोड़ा सा क्योंकि टमाटो के आपको रेट पत है कितने जादा हाई हो गए हैं तो मैं मोसली वह वाली सबजें आज कल जादा बनाती हूं जो बिना टमाटो के बन जाए या फिर जिसमें कम बने क्योंकि जो ग्रेवी वाली प्यूरी व तो इसलिए फिर और चार्च की आद लास्ट एट भी थी और कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या बनाओ क्योंकि कुछ था भी नहीं फिर मैं को आलू चंक्स बनाने पड़ती उसके लिए भी प्यूरी बनानी होती है तो मैं मैंने सोचा कि चलो चार्च की न मैं कड़ी बना द चाहिए बट मैंने डारेक्ली मेरा ध्यान नहीं दिया मैंने सीधा कंटेनर निकाला और मैंने उसमें डाल दिया और दूसरी साइड फिर जो कड़ी में पकोड़े बनने होते हैं उसकी मैं प्रपेशन कर रही थी अभी काफी देर लगेगी ना जैसे मतलब इसमें चार्च म बनाने नहीं थे क्योंकि चाच कम थी और पकोड़े जादा बना दूगी ना तो फिर वो सारी कड़ी जो है ना वो पकोड़े ये अब्जॉब कर देते हैं और सूख सी जाती है ये कड़ी तो थोड़े से ही मेरे को बनाने थे उसके अंदर मैंने अजवाइन डाली थी धनि पकोड़े में हीन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है मेरी मदर इनलो बनाती है तो पहले मैं प्लें बनाती थी विदाउट हीन तो जब मैंने उनके हाथ के खायते हूँ तो तब से मैं पकोड़े वगएरा में हीन यूज़ करने लगी हूं और बस यहां पर देखो गार्ल बैसन को अचके बना रही थी प्लेन बैसन वाले पकोड़े में बना रही थी और वैसे कड़ी भी उता है वह वन्हां अच्छी लगती है तो इसलिए अन्यट ले दिये थे थोड़े से और उसी की चॉपिंग में यहां कर रही थी मैंना एक आलू भी लिया हुआ था आलू ना मनीश को पसंद आता हर चीज में मतलब उनको कोई कम पसंद सबजी है ना अगर आलू डला होगा ना तो वो आलू आलू निकाल करके खा लेते हैं मुझे कड़ी पसंद है बट मनीश को उतनी जादा पसंद नहीं है तो फिर इसले मैंने आलू डाल दिया था और यहां पर फिर मैंने हाथ से बेसंद डाल दिया था हाथ से ना थोड़ा मेरा कमफर्ट लेवल जादा अच्छा है कमपैरिक्टिवली मैं स्पून से डालूंगी तो और बस यहां पर फिर मैंने कड़ी की भी प्रपेशन दूसरी साइट कर ली थी इसके अंदर मैंने सुखा धनिया और बहुत सारे जैसे चोटे मुटे मसाले जो हम डालते हैं सुखा धनिया था अजवाइन थी जीरा था लाल मिर्ची ऐसे तोड़ करके डाली हुई थी यह सिरफ ना मैंने कड़ी के लिए ही ली हुई अधरवाइस लाल मिर्ची तो मैं यूजी नहीं करती हूं तो मेरे यह वहाँ पे खाना वाना बनके रैडी हो गया था कुकिंग से मैं फ्री हो गई थी और उसके बाद मैं नहा धुकर के आ गई थी क्योंकि मॉनिंग में तो मैंने का बैचिट मैं बाद में चेंज कर लूँगे पहले नहां करके आती हूं तो मैं यहां पे तो मैं एको डराई दिया था मैं एकदम सेंटर लॉकिंग के पास बैट करके अपना वाइस ओवर कर रही थी क्योंकि पीछे से थोड़ा सा शोर सा आ रहा था तो जब मैं वाइस ओवर करती हूं फिर पीछे की बैक्ग्राउंड वाइस से जाती रहती है तो मैं वहां जा करके कर रही थी और एकदम से किसी ने नीचे से से सेंटर लॉकिंग प्रेस कर दी और मेरे कानों पर तेज से बेल बजी और मैं एकदम से वो भी किया हो गया और बस फिर उस बेड़ूम एक तम फ्रेश सा लगने लगता है कॉंटिन्यू कुछ दिन तक बेड़ूम रहती है न तो बहुत बोरियत से भी आ जाती है जिस दिन बेड़ूम नियू सा अच्छा सा लगता है बेड़ूम भी और उसके बाद फिर जो बेड़ूम अभी मैंने हटाई थी वह भ लगा देती हूं क्योंकि जो आज के लॉट्स थे न वह बला स्लॉट मैंने अभी नहीं लगाया था क्योंकि मैंको था कि आज में को बेड़ूम चेंज करनी है तो साथ में लगाऊंगी फिर मैं तो वह सारा लेकर के सारे क्लॉट्स वोल भी ले लिये थे मैंने और बेड़ लिक्विड है मेरा वह भी फिनिश हो गया इसको भी मेरे को रिफिल करना है अभी तो मैं बाद में कर लूँगी अभी बच रहे हैं दोपैर के पॉने दो मॉनिंग का सारा रूटीन जो है वो मेरा हो चुका है अब बेटू आएगी दोपैर का फिर स्टार्ट होता है और नहाद हो के मैं भी रेड़ी हो गई हूँ आज ना मैंने बैट करके मॉपिंग करी थी जो ट्रडिशन स्टाइल हो मेरे को अच्छा लगता है मैं बैट करके ट्रेडिशनल स्टाइल में पॉच्छा लगाती हूं और उससे ना बहुत अच्छी खासी है मारी एक्सरसाइज और सारी कैलरीज बन हो जाती है जो मेने खाया होता है थर्टी परसंट तो उसी में ही डाइजस्ट हो जाता हूँ क् ना बकेट भी लेकर के नहीं बैठती हूं डारेक्ट वश्ण में जा जाकर उसको पूचे को क्लीन करती रहती तो बार बार उठना भी होता है तो उसमें मेरी काफिय सारी कैलरीज होती है बढ़न हो जाती है और बस कुकिंग वगेरा मैने करके रख्योई है बेटु आएग तो फिर मैं फोडी देर के मेरे को टाम मिल गया है जो भी मेरे को extra कुछ काम माम करना होगा तो स्टाइम पर मैं बोन बड़ला या फिर मैं अभी klaÍP मे're decip लिए přिविप काहरा तो एड्टिबे काम होता है थोड़ा-अग्या मैं करती रहती हूं क्योंकि और के साथ यह वी थोड़ा से अफिस आरा मेरा टाइम जो है वो चला जाता है तो जितनी विडियो बनती रहती है ना साथ के साथ बीछ में मैं फ्री होते हूं तो मैं उसकी कटिंग बटिंग करती रहती है ताकि जो मेरा काम है वो फिर इवनिंग के लिए रह जाए अधर्वाइस फिर इवनिंग बहुत ओवर पैक्ड सी होती है बेटू का हर दिन टेस्ट कभी कुछ प्रोजेक्ट कभी कुछ प्रपरेशन आर्ट और क्राफ्ट यह वो पता नहीं क् अभी बात करते हैं मेरा ध्यान गया उधर देखा मेरे लिए एक काम और रेडी हो चुका है मैंने फ्रिज में जो आइस मेल्ट करते हैं वो बटन प्रेस करा हुआ था तो सारा जो पानी है वो बहार आ गया मैं अभी आपको दिखाती हूं तो चलो मेरी ड्यूटी अभी नहीं होते हैं जब भी सोच थोड़ा सा रेस्ट लेते हैं तब एक काम और रेडी पड़ा होता है चलो अब इसको भी मैं निप्टा लेती हूं और सारा पानी जो था वो बाहर आया हुआ था तो यह मौप है इससे मैं इसको मतलब ऐसे प्रेस कर रही थी ताकि वो प्रेस करकर के इसको क्लीन करना पड़ा तब जाकर के यह मौप करने लाएक हुआ काफी सारा मतलब पानी निकल के गिरा हुआ था पीछे वाली ट्रे भी भरी हुई थी फिर उसको भी मैंने निकाली जो ट्रेय है ना वो एक बार मैं निकाल लेती हूँ बट फिर वो मेरे से मनीश उसको लेते वे आ गए थे दोनों का जो टाइम जाना वो से मैच कर गया था तो मुझे मज़े आ गए है हमारी हो गई है घर पे लडाई और लडाई किससे हो यह मैं आपको दिखाती हूँ हाई हाई पिटू हाई अरे कुछ तो बोलो देखो यह मेरे से लडाई करके बैठी है ममा से अपनी लडाई कर ली इसने गुसा क्यों हो अच्छा यह तो बता दो बोलो आपको नहीं आपको बताō क्यों गुसाओ तो tarog claiming सारे परेंख filtering गुछ करना जहते हैं कर तो आपको कलंगा ऑलाद से और यह मि Punto बताओ ना बोलो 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 ये नहीं बोला बताने है आपकी वो गुस्सा हो ममा से ये नहीं बोला बताने है ममा के गुस्सा का गुस्सा बोला गुस्सा क्यों हो वो ममा में बादेश है क्या? बादेश है लुए इसमें बादेश है क्यों नहीं कर रही हैं मैं तो खुद कुरी बताऊ हमां आच्छा क्या कहा है आपने ममा मेरा बेट्ड सेलिबरेट नहीं कर रही है एक्चुली फ्रेंच कल है 26 जूलाई और मेरी बेटू का है बेट्डे तो ये बताऊ मैं सबसे पूछना चाहती हूँ कि नआ करें वहाँ करते हैं अच्छा सब कर दो कि वही sotto सब कर तो है तो यह हैं कि अच्छा मेंज़े चेंशेखंगा अच्छाstal है शबरेस भोटेरियो सब करेए मुझे यहें वहाँ वहाँ आपन आपने तेना अच्छा इधर आओके कहानी पैनने देती है तो वह पार्टी वे ड्रेसेज होती है वह हैवी हैवी सी फ्रॉक्स होती है न तो वह गहर पैनानी नीची तो अच्छा तो यह बात है इसले मेरी बेटी गुस्सा है हमसे अच्छा रूख रूख ह uncomfortable लो ऊच्छा ऴुष्णा हो मेरा व्रूख या nya सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करना होता है तो इस यह रहा हम डोलगे विए अवल्ग मेरा सब्सक्राइब अब मत करो वैसे भी तो नहीं होना था तो आप कल स्कूल जाओगे फिर हाँ क्योंकि आपके 27 से यूटी भी तो स्टार्ट है अब बज रहे हैं शाम की शाड़े पांच और आज का व्लाग में ईपर पैड olduğunu है, तो तो अज़ंकि ए नियू गर्ड़ी तो लिश्ण हें health हैTH om झाल झाल